सब्सक्राइब करें मेरे channel S K coaching centre dot com को और बेल आइकन दबाएं मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं विजय और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel S K coaching centre dot com. दोस्तों आज का यह वीडियो उन बच्चों के लिए है जो इंटर की परीक्षा में अपने मार्क्स से असंतुष्ट हैं। जैसा कि आप मेरे इस थंबनेल में देख रहे हैं कि क्या आप अपने प्राप्तांक यानी मार्क्स से असंतुष्ट हैं, मतलब क्या आपको लगता है कि मुझे जो मार्क्स आना चाहिए था वो मार्क्स नहीं आया है, तो इसके लिए क्या करना होगा जानिए स्क्रूटनी का पूरा प्रोसेस, और साथ ही यह भी जानिए कि कंपार्टमेंटल परीक्षा का फॉर्म कब से भरा जाएगा। तो बने रहिए इस वीडियो में, और जैसा कि आप मेरे पूरे वीडियो को देखेंगे तो मैं bihar_board से ही संबंधित सभी जानकारी देता रहता हूँ। यही कारण है कि इतने कम समय में ही मेरे बहुत से सब्सक्राइबर हो गए हैं। इन सभी के लिए आप सभी को हार्दिक धन्यवाद। तो आइए जानें कि कैसे आप स्क्रूटनी करेंगे और आप कैसे कंपार्टमेंटल परीक्षा का फॉर्म भरेंगे। देखिए, मैं आज आपको bihar_board की विज्ञप्ति दिखा रहा हूँ। इस विज्ञप्ति को ध्यान से देखें। जैसा कि आप इस विज्ञप्ति में देख रहे हैं कि intermediate वार्षिक परीक्षा 2019 के स्क्रूटनी और कंपार्टमेंटल परीक्षा के संबंध में आवश्यक सूचना। एतद द्वारा intermediate वार्षिक परीक्षा 2019 के परीक्षाफल प्रकाशन के उपरांत संबंधित परीक्षार्थियों को सूचित किया जाता है कि यदि वे अपने किसी एक विषय या सभी विषय के प्राप्तांक से संतुष्ट नहीं हो, मतलब यदि आपको लगता है कि मुझे जो मार्क्स आना चाहिए था उतना मुझे मार्क्स नहीं आया है, तो अपने उत्तर पुस्तिका के स्क्रूटनी हेतु दिनांक 3 अप्रैल 2019 से यानी कल से ही 12 अप्रैल 2019 की अवधि में 70 रुपये मात्र प्रति विषय, मतलब यदि आपको लगता है कि दो विषय में मेरा नंबर कम है या तीन विषय में नंबर कम है या एक विषय में नंबर कम है, तो प्रति विषय 70 रुपये आपको लगेंगे। और इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन समिति के website W W W dot B S E B inter edu dot I N पर कर सकते हैं। यह भी ध्यान दें कि ये आवेदन आप स्वयं कर सकते हैं या या किसी साइबर कैफ़े के पास चले जाएं, आपके पास अपना सिस्टम है तो कर सकते हैं। कैसे करेंगे इस इसे जानने के लिए आप ध्यान से समझें कि स्क्रूटनी के लिए ऑनलाइन आवेदन करने हेतु समिति के वेबसाइट, जैसा मैंने ऊपर कहा था, फिर से सुन लें, W W W dot B S E B inter edu dot I N पर अप्लाई फॉर स्क्रूटनी लिंक पर क्लिक करने पर एक नया पेज खुलेगा। तो मैं थोड़ा ये बता देना चाहता हूँ, इस वेबसाइट को खोल के देखें। मैं इस वेबसाइट को खोला हूँ।
W W W dot B S E B inter edu dot I N. लेकिन ये लिंक कल से खुलेगा। यदि ये चूँकि आपका एक रिजल्ट से संबंधित ये वेबसाइट है और ये आवेदन कल से होना है, तो यहीं पर एक लिंक खुलेगा, तो आप ध्यान से देख लीजिए इस वेबसाइट को। तो इस पर क्या होगा, एक लिंक खुलेगा अप्लाई फॉर स्क्रूटनी। उस लिंक पर क्लिक करने पर एक नया पेज खुलेगा और इस पेज पर जो परीक्षार्थी हैं द्वारा अपना रोल कोड, रोल नंबर, मान लिया जाए कि किसी का रोल कोड 52002 है, रोल नंबर 19010122 एक उदाहरण के लिए लिया गया है। तो ये अंकित करने के बाद उसके सभी विषयों के प्राप्तांक के साथ पेज खुलेगा। ये कैसे खुलेगा, मैं चूँकि ये लिंक कल खुलेगा तो मैं कल भी वीडियो बनाऊंगा इसके लिए, और आप देख सकते हैं। अभी आप जान ले तो एक पेज खुलेगा और सभी विषयों के आगे एक चेक बॉक्स रहेगा। दूसरा, जिस विषय विषयों में परीक्षार्थी को स्क्रूटनी के लिए आवेदन करना हो, यानी आपका सारा मार्क्स दिखाएगा कि उदाहरण के लिए यदि आप साइंस से हो तो physics, chemistry, mathematics, Hindi, English सभी के मार्क्स दिखाएंगे और सबके आगे एक चेक बॉक्स लगा रहेगा। मान लिया कि आपको फिजिक्स के लिए कि नहीं, फिजिक्स के लिए मेरा नाम नंबर कम आया है, मार्क्स कम आया है, उसमें करना है, तो क्या करेंगे, उस पर मार्क कर देंगे उस चेक बॉक्स के अंदर, जिस विषय पर भी आपको शंका है या जिसके लिए आप करना चाहते हो। उसके बाद क्या करना है कि फ़ी पेमेंट के लिए पेज पर उपलब्ध फ़ी पेमेंट बटन को क्लिक करेंगे। निर्धारित स्क्रूटनी शुल्क की राशि आपकी debit card, credit card, net banking के माध्यम से भुगतान किया जाएगा। यदि आपके पास स्वयं ही आप एटीएम कार्ड आपके पास है या आप नेट बैंकिंग यूज करते हो तो उसके माध्यम से आप शुल्क भर सकते हो। नहीं, यदि आपके पास इसकी सुविधा नहीं है तो आप किसी भी सिस्टम ऑनलाइन जो करते हैं उनके पास चले जाएं। इसके बाद ये भी ध्यान रखना है कि परीक्षार्थी ऑनलाइन भुगतान के पश्चात 24 घंटे के अंदर अपने बैंक खाता से राशि की निकासी हुई है या नहीं, इसकी जांच कर स्वयं संतुष्ट हो लेंगे। यदि आप स्वयं अपने से किए हो, अपना खाता संख्या दिए हो, तो मैसेज बैंक से आता है कि हाँ आपके बैंक से इतनी राशि कटी है। यदि नहीं होता है, यदि आप किसी साइबर कैफ़े से के पास गए हो और तो उससे भी आप पता कर लेंगे अगले दिन जा कर के कि भाई ये जो आपने मेरा शुल्क लिया है आपके बैंक से ये कटा है कि नहीं। यदि ऐसा नहीं होगा, नहीं कटा, किसी तरह किसी सर्वर जाम हो गया, कुछ भी हो गया, तो पैसा यदि डेबिट नहीं हुआ नहीं हुआ तो यह माना जाएगा कि आपका आवेदन अपूर्ण है। दूसरी बात है कि ये स्क्रूटनी कैसे होगी, किस प्रावधान पर होगी, किस बिंदु पर आधारित होगी, इसके बारे में जानें। यदि उत्तर पुस्तिका के अंदर के पृष्ठों के अंक मुख्य पृष्ठ पर अंकित नहीं हैं तो उसमें सुधार किया जाएगा।
दूसरी, प्रदत्त अंकों के योग में यदि कोई त्रुटि हो, मतलब जो नंबर जोड़ने में यदि कोई गलती किया गया है तो उसमें सुधार किया जाएगा। तीसरी बात, यदि कोई प्रश्न या उसके खंड के प्रश्नोत्तर अमूल्यांकित है, मान लिया जाए कि, कि किसी क्वेश्चन का उसमें कोई मार्किंग ही नहीं किया गया हो, तो उसका मूल्यांकन कर प्राप्तांक में सुधार किया जाएगा। हाँ, यह बात अवश्य ध्यान में रखें कि स्क्रूटनी के परिणाम स्वरूप अंक बढ़ सकते हैं, घट भी सकते हैं और यथावत रह सकते हैं। ये तो थी intermediate स्क्रूटनी कैसे करेंगे। यदि आपको शंका है कि हम अपने विषय में कम नंबर लाए हैं, इसके लिए यह भी सूचित किया जाता है कि intermediate वार्षिक परीक्षा 2019 में एक विषय अथवा दो विषयों में अनुत्तीर्ण परीक्षार्थियों के लिए छात्र हित में कंपार्टमेंटल परीक्षा माह अप्रैल 2019 में आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। यानी इसी महीने में कंपार्टमेंटल की भी परीक्षा होगी। यह डेट कब से निकलेगा इसके बारे में भी कोई सूचना नहीं है। हाँ, इसके लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने हेतु दिनांक 5 अप्रैल 2019 से 10 अप्रैल 2019 के बीच अवसर प्रदान किया जाएगा। एक बात यह ध्यान में रख लें कि यह जो कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए आप जो फॉर्म भरेंगे 5 अप्रैल से 10 अप्रैल के बीच, यह आप स्वयं नहीं कर सकते हैं। आप जिस प्रकार इंटर के लिए फॉर्म भरे थे, रजिस्ट्रेशन कराए थे अपने कॉलेज में जा कर के, वहाँ आपको जाना पड़ेगा। आप स्वयं नहीं कर सकते हैं। स्वयं क्या कर सकते हैं तो स्क्रूटनी याद रखिएगा, क्योंकि बहुत से बच्चे वीडियो पूरा देखते नहीं हैं और नहीं, नहीं समझ में आने के कारण वे कुछ कमेंट्स करते हैं कि मेरा मुझे मेरा वेबसाइट नहीं खुल रहा है या कुछ हो रहा है। तो ध्यान दें कि कंपार्टमेंटल परीक्षा के लिए फॉर्म भरने के लिए आपको कॉलेज जाना है और स्क्रूटनी के लिए आप कहीं भी स्वयं यदि आपके पास सिस्टम है तो वहाँ से कर सकते हैं। इतना ही नहीं, एक बात ध्यान रखें कि समिति द्वारा कंपार्टमेंटल परीक्षा 2019 की परीक्षाफल का प्रकाशन माह मई 2019 के अंतिम सप्ताह तक प्रकाशित करने का लक्ष्य रखा गया है, ताकि इस परीक्षा में सम्मिलित होने वाले परीक्षार्थियों को उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए शिक्षण संस्थान में नामांकन कराने में किसी प्रकार की कठिनाई न हो और इसके लिए समिति द्वारा इस संबंध में अलग से विज्ञप्ति प्रसारित की जाएगी। तो ये थी intermediate परीक्षा में स्क्रूटनी और कंपार्टमेंटल से संबंधित सूचना। एक सूचना मुझे यह भी देनी है कि आजकल यूट्यूब पर बहुत सारे फेक वीडियो बन रहे हैं। आप देखेंगे कि उसमें कहा जा रहा है कि हाँ, मैट्रिक की परीक्षा इस डेट को इसका रिजल्ट इस डेट को निकलेगा, कोई कहता है कि इस डेट को निकलेगा। तो इस भ्रामक खबर पर न जाएं।
और इसके लिए मेरा वीडियो देखते रहें, क्योंकि मैंने कभी भी कोई फेक वीडियो नहीं बनाया है। यही कारण है कि इतने कम समय में ही मेरे ज़्यादा सब्सक्राइबर हो गए हैं। तो इसके लिए अब जब भी कोई सूचना निकलती है रिजल्ट से संबंधित तो मैं इसे देता रहूँगा। आप मेरे पिछले एक साल का वीडियो निकाल कर देख लें कि जो भी सूचना निकली है वो सबसे पहले देने का मैंने प्रयास किया है। तो बने रहिए मेरे साथ अगले वीडियो के लिए। हो सकता है कि मैं कल स्क्रूटनी का प्रोसेस क्या है इसके बारे में एक लाइव वीडियो बनाऊंगा और मैं इसे आपको दिखाऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।